कि रन करता हूं मैं और फिर देखते हैं देखो आप लोग करें मैं डिलीट करूंगा कुछ प्रॉबलम दिखाता हूं फिर सालूसन देता हूं मैं सारा यहां पर डेटा फिल करूं और फिर सेफ बटन पर क्लिक करूंगा तो नियमत है ये होना चाहिए कि सारा डेटा जो है blank होके form reset हो जाए save होने के बाद मुझे reset बटन पे click जैसे देखो यहाँ पे आया reset पे click किया तो पूरा data reset हो जाए रहता है मैंने एक ही जगह लिखा है लेकिन save करने के बाद ही पूरा data reset हो जाना चाहिए तो हमें एक काम ये करना है दूसरा काम ये करना है कि मैं right click करके update पे click करूं तो जैसे ही update button पे click करूं तो पूरा form reset भी हो जाना चाहिए और form जो है window बंद हो जानी चाहिए update के case में इस update पे जैसे मैं click करूं है मिच अगला क्या करना है कि जैसे में डिलीट करूं तो डिलीटेटर यहां से गायब अ हुर मतलब डैटर रिफ्रेस हो जाए यहां से कोई भी नया डेटा में आड करूं तो डेटा यहां पर दिखने लगे पहले नहीं दिखता था और अब ही नहीं दिखेगा लेकिन दिखने लगे और यहां से कोई भी data में update करता हूँ जैसे right click करके update किया और मैं क्या mail के दियो में फिमल कर दिया यहां पर यहां फिमल के दियो में mail कर दिया तो data यहां reflect होना चाहिए पहले नहीं दिख रहा है अभी भी नहीं दिखेगा तो हमें इस पर काम करनी है तो मैं क्या करूंगा अब देखो delete का मैं पहले करता हूँ कहां गया delete यह देखो delete डेटा जैसे delete हो तो फिर load data यह method पर मैं जाओं यही method है जिसको call करने से data जो है update होता है जे टेबल में तो मैं garbage collector के pointer भी उसे मैं क्या करूंगा आऊंगा यहां पर और जाव मैं garbage collector की बहुत जादे में बात नहीं करूंगा यहां पर लेकिन मैं आपको यह चीज़ें बताना चाहूंगा कि जैसे आपने memory allocate करते गए करते गए करते गए लेकिन जब जरूरत ना हो या फिर जरूरत जब खतम हो जाए हमारी जरूरत पूरा हो जाए तो हमें memory release भी करनी चाहिए तो जावा जो है वो automatically garbage collection करता है हमें जब जस्ती release करने की जरूरत ने खुद बखुद करता है लेकिन फिर भी मैं इस तरह से मैं आपके सामने garbage collector के लिए यहां पर forcefully जो है नल कर दूँगा इसको data जैसे जैसे जे टेबल में data source हो जाएगा मैं यहां इसको नल कर दूँगा और नल कर देंगे तो यह eligible हो जाएगा garbage collection के लिए और GC यहां पर system.gc कर देते हैं garbage collector को request कर देते हैं जैसे जैसे क्या कहते हैं हमने garbage collector को call किया कि है garbage collector आप आईए और सारे memory को release कर देजिए हम request कर रहे हैं लेकिन जरूरी नहीं है कि request करने पर garbage collector आके आपका पूरा memory release करे हैं हम request करते हैं बस और कुछ नहीं करते हैं तो इसको मैं यहां request ना करके मैं कहीं और request करनूंगा तो जादा बेहतर रहेगा इसलिए इसको मैं यहाँ पे request नहीं करता हूँ चलिए यह null कर दिया मैं और ना null कर दिया तो क्या कुछ नहीं है delete पे मैंने यह method call कर दिया है यह method कहा है student listener के अंदर यह method है शमद रहो बाता यह method जो है वो student listener के अंदर है अब मुझे क्या करना है कि मैं यहाँ पे आऊंगा IAD student यहाँ से call हो रहा है यहाँ पे मैं कौमा दूँगा और यहाँ पे मैं पास कर दूँगा इस तरह से इस मतलब इसका object समझ रहो आप एक मिनट रूपना जो रहो देखो आप इस मतलब इसका object अब मैं IAD student constructor पे जाता हूँ यह है IAD student और constructor में जो है यहाँ पे कौमा दूँगा और यहाँ पे manage student listener का ml यहाँ इस पेस मारूँगा तो यह listener आजाएगा इस listener का object लिया और फिर यहाँ पे इसका object में कहीं store नहीं करता हूँ सीधा मैं आता हूँ नीचे और listener को पास करूँगा कहां किया listener यह listener है इस listener को sorry listener नाम से object यहाँ पे listener one के नाम से object बना दूँगा इस listener को मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ अब क्योंकि listener का इस constructor के अंदर ही हमने listener का object बनाया है तो इसलिए local variable से काम चल जा रहा है लेकिन इन सभी के लिए special मैं क्या बोल रहा हूँ छोड़ो टाव आपको कितना समझे में आएगा इसलिए अच्छा है कि जो मैं code लिख रहा हूँ आप देख लो अब मैं यहाँ पर आऊँगा और कॉमा listener listener यह listener है अब मैं क्या करूँगा यह है सिब जैसे ही सिब हो तो listener.loadData loadData के पास मुझे आना पड़ेगा यहाँ पर भी मैं call करूँगा इस तो एर खतम हो गया इसनों क्या समझे है भाई इस पास करी दिया मैंने एक कह रहा है कि create constructor नहीं है है भाई बना है constructor हम रहा है सेव नहीं किया हुए इन सबको ना इसलिए problem कर रहे हैं लोग अब यह add student में error आ रहा है कहां पर error आ रहा है last में error आ रहा है यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर से में delete मार दूँगा हटो यहाँ से यहाँ पर main method होगा ही नहीं manage student में आऊंगा यहाँ पर आऊंगा मैं load data के पास आऊंगा और load data जो private method है इसको मैं बना दूंगा पब्लिक हो गया है अब मैं यहां पर आउंगा लिस्नर डॉट क्या मज़ाख है भाई इसको जब हमने कर दिया पब्लिक इसको क्या समस्य हो रहा है यह तो पब्लिक मेथड होई गया है और यह लिस्नर के अंदर बनाई है तो मैं यहां पर आउंगा डॉट लोड डेटा ऐसे मैं कॉल नहीं कर सकता इसको क्यों नहीं कर सकता मुझे चेक करना पड़ेगा यह है लिस्नर वन कर सकता हूं मैं सब कुछ हो सकता है ओ सारी मैं नहीं कर सकता सच में नहीं कर सकता बता रहा हूं क्यों मुझे यहां पर अब भी ध्याना रहा है मैंने और ऐसे मुझे करना पड़ेगा और फिर मुझे इक्वल टू इक्वल टू ऐसे दिस करना पड़ेगा क्यों ऐसा करना पड़ेगा यहां पर रहा है क्योंकि यह वेरियेबल जो है सिर्फ कर्स्ट्रक्टर के अंदर अवे लेवल है और मैं कॉल कहां कर रहा हूं कर्स्ट्रक्टर की बाहर यहां निकल के कॉल कर रहा हूं मैं यहां पर ते देखुआ अब अब लिए पर जाएंगे हम और वैलिडेट के भी अंदर आएंगे जब डेटा बेस में डेटा सकसेस फुली सेब हो जा उसके बाद रिषेठ में करना चाहिए क्योंकि आप मान लीजिये कि आपने वैलिडेशन किया ठीक है आपने वेलिडेशन करा वेलिडेशन में कुछ रिक्वायरड आया जैसे माली इंटर फॉन नंबर सो हुगा वेलिडेशन फंक्सन जो है सो किया एरर का मैसेज है उसके बाद एरर का मैसेज सो करते पूरा फॉर्म रिसेट हो जाया तो यह नहीं होना चाहिए इसलिए यह रिसेट वाला जो कोड है और रिसेट का कोड है यहां लिखना है हमें छोटी सी बग है बग क्या है हमने यह भूल किया था तो मैं सोचा कि इसको बता दिया जाया आपको तो यह रिसेट यहां नहीं होगा और यह लोड वाला जो है इसको यहां से कट कर ही देना चाहिए और हमें save के पास जा करके जब database में successfully data save हो जाए तब ही हमें reload भी करनी चाहिए जब database में successfully data save हुआ ही नहीं है तो क्या जरूरत है हमें data दुबरा reload करने का हमें जरूरत नहीं है तो हमें क्या करनी चाहिए यहाँ पे सिर्फ यह code लिखनी चाहिए डेट के बाद क्या हो डेटा डेटाबेस में लोड हो जाया और उसके बास दिस नहीं एड स्टूडेंट को हम डिस्पोज भी कर दें डिस्पोज कर दें हो गया तो लगभग मेरा काम अब हो गया मैं प्रोग्राम को एक बार रन करता हूँ मैंने इस्टूडेंट से प्रोग्राम रन होगा रिकोड हो रहा है अब आप देखना एड स्टूडेंट पर मैं आता हूँ यह सीमें एन टी कुछ भी मैं यहां पर लिखोंगा एड देल जीमें डॉट कम कुछ भी लिख देता हूँ मैं डेट ऑफ बर्थ में कुछ भी डाल रहा हूँ सारे डेटा फिक मैं एंटर कर रहा हूँ एक दो तीन चार पांच छे साथ आट आट नौ तस मेल डाल देता हूँ एड्रिस में कुछ भी ऐसी डाल दे रहा हूँ केटेगरी सर्टिफिकेट मांग रहा है मैं यही फोटो डालता हूँ इसमें भी मैं यही फोटो डाल दोंगा कि टेंट का सर्टिफिकेट वांग रहा है तो इसमें भी मैं यह एक ही डाकुमेंट है सब में अपलोड कर दे रहा हूं कौन समय रियलिस्टिक काम कर रहे हूं लोग यहां पर आऊंगा और यहां पर भी यह बड़ा फोटो है एक सेप्संस के काराण हो हूं हमने रिटर्न कर दिया है तो इसलिए वह गयाब हो गया यह देखो रिलूड हो रहा है हमने रिटर्न कर रखा है इसलिए समस्या रहा है है पूरो समस्या आना नहीं चाहिए हम फिक्स करें गो उसको अगर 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 एक मिनिट इसको आखिर ऐसा क्यों समस्या होना चाहिए मैंने सेलिक्ट किया फोटो हो गयाब हो जा रहा है अगर इसको क्या प्रॉब्लम है चलो अब यह देख लेते हैं क्या शमस्या इसको आ रहा है यह अपलोड इमेज है मैंने गलत जगह पे डिस्पोज मेथड कॉल किया है यहाँ पे मुझे नहीं करनी चाहिए यह दोनों मेथड मुझे यहाँ पे नहीं कॉल करनी चाहिए के लिए मैं यहाँ पे कॉल कर रहा हूं मेथड तभी तो मैं संचों यहाँ पे मुझे मेथड कॉल करनी चाहिए जैसे अपडेट इस्टुडेंट हो फॉर्म डिस्पोज हो डेटाबेस से डेटा लोड हो मैंने गलत कॉल लिखा यहाँ पे ऐसे अब सही से काम करेगा हमारा एड किया तभी तुम मैं खहूंगी एक्सेप्शन जब आई नहीं तो क्रैस में से मेरा कैसे कर रहा है कुल अब ठीक है यह भी मैं सेलेक्ट कर लेता हूं कि सारा सेलेक्ट कर लूँगा 12 इस तरह से यह क्या टाइप कर रहा हूं मैं कुछ भी डिटाली लूँगा मैं एक दू तेन चार पांचे साथ नौधस मेल से पर क्लिक किया और एमेल एड्रेस इमेल एड्रेस टू गैब नहीं होनी चाहिए थे क्यों गैब हो गया भी इमेल डॉट कॉम चलो ले लिया डेट अवर्थ भी यह भी ले लिया के टेगरी भी ले लिया तीन चार पांचे साथ अधर नौधस यह भी मैंने ले लिया सारा फाइल्स में सेलेक्ट कर लेता हूं एक फोटो और बाकी यह ले भाई ले लिया टोटल फोटो अब मैं सेब बटन पर क्लिक करता हूं डेटा सेब सक्सेसफुली फॉर्म पूरा रही सेट हो गया और यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ गया अगला डेटा इस डेटा को मैं चाहूं तो अपडेट कर सकता हूं यहाँ पर यहाँ पर एस्टी कर देता हूं यहाँ पर अपडेट प्रोजेक्ट को बनाओ इसमने कोई बगunu-गर देखती है आपको तो आप हम्हें बताओ और एक काम मैं और करूंगा वो काम क्या है? मेन मेथट इसको यहां से गायब करूंगा मेन मेथट यहां पर नहीं होनी चाहिए इसको यहां से गायब कर दूंगा मैं मेन मेथट होनी फिर कहां पर चाहिए? Login form में मैं आऊओंगा यहां पर main method है यहीं पर main method होनी चाहिए register के अंदर देखता हूँ मैं यहां पर main method है मुझे यह नहीं चाहिए मुझे main वाला चाहिए login वाला main चाहिए Run जावाब लिए यहा गया मैं देख लेता हूँ username, password और नो यहां तो कोई email ID पास्वूर नहीं है तो मैं एक data insert कर लेता हूं यहां पर name is cmant email में cmant at gmail.com 123456 data insert कर दिया मैं यहां पर लिकूंग cmant gmail.com 123456 ओ यह बटन पर क्लिक किया लगन बटन पर तो खुल गया रेडी इस्टाफ लाइबरी वाकि आपकी इच्छाजी अप्लोड बनाव मोडियूल ना बनाव यहां पर जो है रेडी हो चुका है इसको हम अप्डूट हम कर सकते हैं अपडेट कर दिया और यहां पर जो जैनरल लिका है इसको मैं एक्टी कर देता हूँ अप्लोड सक्सेस यह देखो बदल चुका है तो अब लगबग हमारा सारा काम हो चुका है अब अगले नहीं नहीं खातम प्रोजेक्ट अब इसमें कोई काम नहीं करने वाला तो अब हम नहीं मिलेंगे अगले वीडियो में चलिए अब आप सब लोग सोजाईए मैं भी अब सोजाता हूं अब बाकि यदि इसमें कुछ बग वगर आपको मिलता है तो आप लोग मुझे जरूर बताना कि इसमें कुछ बग वगर है तो मैं अस्वाल्प करूंगा और यदि बग वगर नहीं है तब तो बहुत अच्छी बात है अब प्रोजेक्ट बनाने के दवरान सारा चीजें देखना एक एक चीजों को टेश्ट कर पाना उतना संभव नहीं रहता और आप देख रहे हो कि समय का कितनी अभाव है कॉलेज वगर में तो मुझे यहां प बात है